Welcome to the Neha tutorial channel and आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि आप ऑनलाइन कैसे अटेंडेंस ले सकते हैं। आपको गूगल शीट्स डाउनलोड करना पड़ेगा। ये है गूगल शीट्स, मैं आपको ओपन करके दिखाती हूँ। स्क्रीन के राइट साइड पे एक प्लस साइन दिख रहा है, आपको उसमें क्लिक करना है। आपको इसमें दो ऑप्शंस दिखेंगे, choose template and new spreadsheet. आपको चूज़ टेम्पलेट्स में क्लिक करना है। टेम्पलेट्स में जाने के बाद आपको बहुत सारे ऑप्शंस दिखेंगे। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर अटेंडेंस लिखा हुआ है, आपको उसमें क्लिक करना है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर क्लास नेम है, स्टूडेंट नेम है, तो आ, और फिर यहाँ पर ऊपर में है डेट और डेज़। पी यानी कि प्रेजेंट, एन यानी कि लेट एंड ई यानी कि एक्सक्यूज्ड लेट एंड यू यानी कि एक्स अनएक्सक्यूज्ड लेट। अब आपको स्टूडेंट्स के ईमेल आईडी को ऐड करना है ताकि वो अटेंडेंस दे सके। ये वाला जो बटन है आपको इसमें क्लिक करना है ताकि आप यहाँ पर जो यहाँ पर शेयर लिखा हुआ है क्लिक करना है ताकि आप उसमें ऐड कर सकें। आपको दिख रहा है ऐड पीपल और ग्रुप्स। अब आप इस अटेंडेंस शीट के ओनर जिसे एडिट का एसेस देंगे वही सिर्फ एडिट कर सकते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर ये अटेंडेंस शीट दिखा रही हूँ। आप देख सकते हैं N S S special camp attendance के नीचे व्यू ओनली लिखा है क्योंकि मैं यहाँ पर अटेंडेंस सिर्फ देख सकती हूँ, मुझे अलाउ नहीं मिला है,
एडिट करने का अलाउ नहीं मिला है।
मुझे एडिट करने का अलाउ नहीं मिला है। और यहाँ पर मैंने सिलेक्ट करके रखा है, यहाँ पर मैं जो कि अगर आप टीचर हैं तो आप यहाँ पर अपना नाम लिख सकते हैं। अभी मैं इसमें क्लिक करने करूँगी। आप यहाँ पर टाइप करके भी लिख सकते हैं और स्पीकर से भी बोल करके लिख सकते हैं। पर मैंने जहाँ सिलेक्ट किया है वहाँ पर स्टूडेंट्स का नाम लिखा जाता है। एग्जाम्पल मैं यहाँ पर लिख रही हूँ, एग्जाम्पल मैं यहाँ पर लिख रही हूँ नेहा कुमारी।
अब मैंने यहाँ पर नेहा कुमारी लिख दिया है, फिर मैं इसको सिलेक्ट करूँगी। हम्म, अब मुझे टिक में दबाना है और यहाँ पर आप साइज़ देख सकते हैं। मैं इसे 11 में दबा रही हूँ, ये बड़ा छोटा करने का है। देखिए मैंने 18 में दबाया है, अब 36 आप देख सकते हैं कितना बड़ा हो चुका है। तो मैं इसे नॉर्मल मोड में ले जाऊंगी 12। उसके बाद मैं इसे बोल्ड कर सकती हूँ। ये देखिए मैंने इसे बोल्ड कर दिया है। और इसमें मैं इसका कलर चेंज करना चाहती हूँ तो मैं इसे ब्लैक से ब्राउन कर सकती हूँ, रेड कर सकती हूँ, yellow, sky blue and pink. ऐसे आप इसका ये कर सकते हैं। उसके उसके बाद मैं यहाँ पर इसको अगर हमें बैक करना है तो यहाँ पर आप उल्टा साइन देख सकते हैं
अंडू का।
अंडू का। उसके बाद मैं इसे दबाते रहूँगी तो ये देखिए मैंने जहाँ जहाँ मैं जहाँ जहाँ गई थी वो सब आ रहा है। ये देखिए ऐसे आपको और भी ऑप्शंस मिले हैं, जैसे कि इतने सारे ऑप्शंस है, हॉरिजॉन्टल अलाइनमेंट, यहाँ पर फिर वर्टिकल अलाइनमेंट, रैप टेक्स्ट, यहाँ fill colour, borders, insert row below and insert column right example. तो आप इजीली अटेंडेंस ले सकते हैं। अब अब मुझे ये सेव करना है तो ये यहाँ पर लेफ़्ट कॉर्नर में एक टिक है, उसमें मैं क्लिक करूँगी, फिर वे बैक जाऊँगी, उसके बाद अटेंडेंस में क्लिक करके
डाउनलोड।
डाउनलोड में जाएंगे, फिर वो डाउनलोड हो जाएगा, मतलब सेव हो जाएगा पूरे तरीके से। तो अच्छा लगा तो तो सब्सक्राइब, लाइक एंड कमेंट करिएगा। Thank you.